सब्सक्राइब कीजिए the special teacher channel को और इस बेल आइकन को दबाएं हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो टू एवरीवन, मैं saloni gupta आपके अपने चैनल the special teacher में आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम यहाँ पर d.Ed HI के पेपर 10 के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है family, community and hearing impaired child. इसकी फर्स्ट और सेकंड यूनिट को ऑलरेडी मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। यदि आप उसे मिस कर गए हैं तो मेरी प्रीवियस वीडियोस में जाके चेक कर सकते हैं और टॉपिक वाइज चीज़ों को समझ सकते हैं। आज का जो टॉपिक है वो पेपर 10 का थर्ड यूनिट का 3.5 है। दोस्तों, स्पेशल एजुकेशन से जुड़ी सभी अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक हमारे इसी वीडियो के सब्सक्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। तो आज का जो टॉपिक है उसका नाम है role of family in advocacy, वकालत में परिवार की भूमिका। दोस्तों, यहाँ पर हम किसी वकील के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि यहाँ पर हम एक श्रवण बाधित बालक के बारे में बात कर रहे हैं। तो उसके जीवन से संबंधित उसके जो अधिकार होते हैं, उसकी जो क्षमताएं होती हैं, उसकी जो एक स्थान होता है समाज में, उसके प्रति एक परिवार उसकी कैसे हेल्प करता है, इसके बारे में हम इस टॉपिक के द्वारा जानेंगे। तो सबसे पहले एडवोकेसी का अर्थ क्या होता है, इस बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी। अपने व अपने बच्चों के अधिकारों के प्रति जागरूक व सहयोग ही एडवोकेसी कहलाता है। मतलब कि बच्चे के जो बेसिक राइट्स हैं और जो गवर्नमेंटल राइट्स हैं उसके, उसके प्रति यदि कोई FAMILY जो है वो पूरी तरीके से जागरूक है और उसे फॉलो करती है और, अ, दूसरों लोगों को भी जागरूक करने का प्रयास करती है, तो वो कहलाएगा, वो जो प्रक्रिया है वो सारी कहलाएगी एडवोकेसी। फ-, वकालत में परिवार की भूमिका मतलब रोल ऑफ अ FAMILY, कैसे एक FAMILY परिवार जो है वो भूमिका निभाता है इस वकालत की प्रक्रिया में, मतलब लोगों को अधिक जानकारी देने में, उनके अधिकारों के बारे में बताने में, बच्चों का सहयोग करने में, हम इन बिंदुओं से जानेंगे। इसमें सबसे पहला बिंदु है बालक के सर्वांगीण विकास के लिए। जैसे कि हमारा मेन मुद्दा है, जैसे कि आज की प्रेजेंट सिनेरियो की जो शिक्षा है वो टोटली चाइल्ड सेंटर्ड है, मतलब बाल केंद्रित शिक्षा है प्रचलन में। तो उसका मुख्य उद्देश्य बालक का सर्वांगीण विकास करना ही है। तो यहाँ पर भी चाहे बच्चा रेगुलर हो, चाहे वो स्पेशल नीडेड हो, चाहे किसी डिसेबिलिटी से ग्रसित बच्चा हो, उनका सबका एम एक ही होता है कि बच्चे का सर्वांगीण मतलब सामाजिक, शारीरिक, मानसिक, इसमें तीन विकास आते हैं, वो सारे विकास उस बालक के साथ संभव हो सके, ऐसा प्रयास परिवार द्वारा किया जाता है।
इसमें दूसरा बिंदु आता है समाज की रूढ़िवादी विचारधारा को समाप्त करने के लिए। देखिए, स्पेशल नीडेड बच्चों से संबंधित या फिर उनके जन्म से जन्म से संबंधित कई सारी रूढ़िवादी विचारधारा आज भी हमारे समाज में प्रचलित हैं। लेकिन जब किसी FAMILY में ऐसा डिसेबल्ड बच्चा जन्म ले लेता है, उसके उपरांत भी FAMILY के जो लोग हैं उसे पूरी तरीके से सपोर्ट करते हैं, उसे सारी चीज़ें अवेलेबल कराते हैं, उसे शिक्षित प्रशिक्षित करते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो समाज है उनके सामने एक रोल मॉडल की तरह वो प्रेजेंट हो जाते हैं और दूसरे लोग भी उन्हें देखकर मोटिवेट होते हैं और उनकी जो दिमाग में पहले से पुरानी जो रूढ़िवादी विचारधारा चली आ रही है, कहीं ना कहीं उसका समापन संभव हो पाता है। तो ये सारी चीज़ें तभी संभव हो पाती हैं जब परिवार बच्चे के प्रति जागरूक हो, उसकी आवश्यकताओं के प्रति जागरूक हो, उसके अधिकारों के प्रति जागरूक हो और उनके जो कर्तव्य हैं उनके प्रति वो जागरूक हो, तो तभी ये सारी चीज़ें संभव हो पाती हैं। इसमें तीसरा बिंदु है समाज में नई विचारधारा को प्रवाहित करने के लिए। देखिए, कोई भी विचारधारा यदि बहुत पुराने समय से चली आ रही है तो उसे समाप्त करना बहुत ही कठिन है और नई चीज़ों को प्रेजेंट करना बहुत ही मुश्किल। हम नई नई बातें तो कर सकते हैं, नव नवाचार की बातें तो कर सकते हैं कि हम टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन जब FAMILY खुद उस कार्य को करती है एक और सोसाइटी में एक रोल मॉडल की तरह अपने आप को प्रेजेंट करती है ताकि उन्हें लोग और फॉलो करें और अपने विचारों को परिवर्तित करें और एक नई विचारधारा जो है वो समाज में फैल जाए, जो कि पूरी तरीके से बालक के प्रति सकारात्मक सोच रखती हो, उसके लिए एक FAMILY बहुत इम्पोर्टेंट रोल निभाती है। बालक के अधिकारों के प्रति बालक को जागरूक करना। देखिए, कई बार ऐसा भी होता है कि बच्चा जो है वो अंडर कॉन्फिडेंट हो नहीं, बहुत उतना कॉन्फिडेंट नहीं रहता हर चीज़ों को लेकर, क्योंकि उसे भी पता होता है कि वो दूसरे बच्चों से कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत अलग है, या वो ऐसा मान लेता है या उसके आसपास के लोग उसे ऐसा मानने पर मजबूर कर देते हैं, तब उसके अंदर जो आत्मविश्वास की जो हानि होती है, उस स्थिति में परिवार यदि उसका पूरा सपोर्ट करे और उसे बताए कि तुम भी हमारे समाज का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हो, तुम हम हम में से एक ही हो, हम में से जैसे हम हैं वैसी तुम हो, तुम्हारे अंदर कोई भी कमी नहीं पाई जाती। तो यहाँ पर परिवार जो है वो बच्चे को जागरूक कर रही है, बच्चे को सपोर्ट कर रही है, इसके लिए भी परिवार का जागरूक होना अति आवश्यक है। इसमें जो चौथा बिंदु आता है बालक को मुख्य धारा में प्रवेश दिलाने के लिए।
देखिए, जब स्पेशल नीडेड चाइल्ड होता है, जैसे कि पुराने ज़माने में चला आ रहा है, जो कि रूढ़िवादी विचारधारा है कि हम किसी डिसेबल्ड व्यक्ति को देखते हैं और वो मेंटली हम यही मान लेते हैं कि ये हमसे अलग है या फिर इसे एक्स्ट्रा दया की ज़रूरत है या फिर एक्स्ट्रा सपोर्ट की ज़रूरत है, बल्कि ऐसा नहीं होता। तो ऐसी स्थिति में हम सभी तो रहते हैं एक समाज में, जो कि एक मुख्य धारा में है, है। लेकिन जब हम उसे अलग मान लेते हैं तब वह मुख्य धारा से अलग हो जाता है। ये सारी चीज़ें तभी हो जाती हैं जब हम जो पुरानी विचारधाराएं हैं उनको लेकर ही आगे चल रहे होते हैं। तो बच्चे को एक रेगुलर चाइल्ड बनाए रखने के लिए, उसे समाज का एक आम नागरिक बनाए रखने के लिए ये ज़रूरी है कि सोसाइटी की जो मेन स्ट्रीम है, मुख्य धारा है, उसमें उसका प्रवेश संभव हो सके, जहाँ पर उसके अधिकारों का हनन ना हो, उसे समान अधिकार प्राप्त हों और सारी चीज़ें, सारी सुविधाएं उसे समान स्तर पर ही प्राप्त हों। सही समाज की रचना हेतु योगदान के लिए, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया कि एक सही समाज की रचना में एक परिवार की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है और परिवार के प्रत्येक सदस्य अपनी भूमिका प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से निभाते हैं। तो यदि परिवार पूरी तरीके से जागरूक होगा, उसे पता रहेगा कि क्या चीज़ें गलत हैं, क्या चीज़ें सही हैं, वो अंतर कर पाने में अगर यदि सक्षम है, तभी कई सारे अगर ऐसे ऐसी जो विचारधारा है कई सारे परिवारों में यदि प्रचलित हो जाती है तो उसका पूर्णतः प्रभाव हम शिक्षा पर व समाज पर भी देख देखने को हमें मिल जाएगा। तभी जाकर एक समाज की रचना हो पाती है। इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट है वो बालक से संबंधित रियायतों का सही उपयोग करने में अपने बच्चे को सपोर्ट करना, उसे स्कूल भेजना या फिर उसके लिए अदर जो फैसिलिटीज़ उसे चाहिए वो सारी चीज़ें प्रोवाइड कराना, ये तो होता है पर्सनल लेवल पर। लेकिन आजकल जो हमारे डिसेबल्ड व्यक्ति हैं या बच्चे हैं, उनसे संबंधित सरकार व गैर सरकारी संस्थाएं भी कई सारी रियायतें उपलब्ध कराती हैं, जैसे स्कॉलरशिप हो गई, हेयरिंग एड्स हो गए, जो डिसेबिलिटी से रिलेटेड जो भी इंस्ट्रूमेंट उन्हें नीड होती है उसकी कई सारी जगहों पर उसे मुफ्त उपलब्ध करा देते हैं या फिर कम कीमत पर वो उपलब्ध होते हैं। तो ये सारी चीज़ें तभी उन्हें प्राप्त हो पाएंगी जब परिवार इन सारी अधिकारियों के प्रति जागरूक होगा और उसे पता होगा कि हमें कैसे अपने बच्चे को पूरी तरीके से सपोर्ट करना है। उससे रिलेटेड यदि इसमें ये फ़ायदा हो जाता है पेरेंट्स का कि वो यदि आर्थिक स्तर से कमज़ोर हैं तो उनको आर्थिक सपोर्ट मिल जाता है और बच्चा भी है, बच्चा अधिक अपने आप को डेवलप कर पाता है। इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट है वो बालक के प्रत्यक्ष पक्ष को पूर्णता विकसित करने के लिए, प्रत्येक पक्ष को, सॉरी, सर्वांगीण विकास से ही रिलेटेड है ये बिंदु कि बालक का सामाजिक विकास, मानसिक विकास और शारीरिक विकास, इसमें ये तीनों बिंदु आ जाते हैं।
बालक के क्षमताओं व अक्षमताओं की पहचान करने हेतु जब तक बच हाँ कोई भी रेगुलर बच्चा हो, चाहे स्पेशल नीडेड बच्चा हो, उसकी अपनी क्षमताएं व अक्षमताएं होती हैं। तो ज़रूरत इस चीज़ की है कि परिवार बच्चे की अक्षमताएं व क्षमताओं को पहचाने और उसकी क्षमता अनुसार चीज़ों को उपलब्ध कराए और उसे उस चीज उस एरिया में पूरी तरीके से डेवलप करने में उसका सपोर्ट करे। बालक की विशेष विशेष आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु जब तक FAMILY जो है बच्चे की क्षमताएं व अक्षमताएं पहचानेगी नहीं, तब तक उसे नहीं पता चलेगा कि उस बालक की विशेष आवश्यकताएं क्या हैं। और इससे संबंधित वे साइकोलॉजिस्ट हो गए, स्पीच थेरेपिस्ट हो गए, ऑडियोलॉजिस्ट हो गए, जनरल फिजिशियंस हो गए, इन सारी लोगों की हेल्प ले सकता है परिवार। बालक के भविष्य से संबंधित व्यवसाय के चुनाव संबंधित बालक में कौन सा गुण बहुत अच्छा है, इन फ्यूचर वो कौन सी अपनी कौन से टैलेंट को और निखार कर एक व्यवसाय के रूप में उसे अपना सकता है, इस पर भी एक FAMILY को ही ध्यान देना होता है, क्योंकि परिवार में ही बालक सबसे अधिक से अधिक समय व्यतीत करता है और भावनात्मक और शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से भी वो अपने परिवार से अत्यधिक जुड़ा होता है। तो FAMILY ज़्यादा उसके बारे में समझ सकती है कि उसका कौन सा ऐसा क्षेत्र है जिसे वो आगे चलकर व्यवसाय के रूप में अपना सकता है। तो ये सारी पॉइंट्स हो गए जिसके अंतर्गत हम ये समझ सकते हैं कि एक परिवार कैसे बच्चे की वकालत करता है समाज में एक उसकी स्थान दिलाने के लिए या उसको उसको अधिकार दिलाने के लिए एक FAMILY कैसे भूमिका निभाती है। I hope so आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को, और इसके नेक्स्ट टॉपिक को मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।